नमस्कार दोस्तों, ECO Academy channel में आप सभी का स्वागत है। आज का जो हमारा वीडियो है it is about how to crack UGC NET examination. आज के इस वीडियो में मैंने ऐसे पाँच सीक्रेट शेयर किए हैं जिनको यदि आप फॉलो कर लें, चाहे आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो, तो आप डेफिनेटली उसमें सक्सेसफुल होंगे। दोस्तों, हम अक्सर हमारे आसपास यह कहते हुए सुनते हैं कि मैंने काफ़ी ज़्यादा पढ़ाई की थी, उसके बाद भी मेरा एग्ज़ाम क्रैक नहीं हो पाया, या फिर मैं रोज़ 10 से 12 घंटे पढ़ाई करता था, उसके बाद भी मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया। कई लोग ये भी कहते हैं कि मेरी तैयारी काफ़ी अच्छी थी, लेकिन उसके बावजूद भी मैं एग्जामिनेशन में क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाया। कई बार हम अपने आसपास के जिन लोगों को देखते हैं जो एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पाते, हमको भी देखकर लगता है कि नॉलेज में भले वो लोग कितने भी आगे हो, लेकिन उसके बावजूद भी वो एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पाते। तो ऐसी क्या चीज़ है जो स्टूडेंट्स एग्ज़ाम क्रैक कर पाते हैं वो फॉलो करते हैं, और जो लोग क्रैक नहीं कर पाते हैं वो फॉलो करना भूल जाते हैं या फिर उन्हें ये secrets पता नहीं होते। कई बार हम हमारे आसपास ऐसे लोगों को भी देखते हैं कि जो जो पढ़ाई में ज़्यादा टाइम नहीं बिताते, उस, उसके बावजूद भी वो इजीली एग्ज़ाम को क्रैक कर पाते हैं। तो ऐसे कौन से secrets है जो वो फॉलो करते हैं, या फिर ऐसी कौन सी हैबिट्स है जो वो कॉन्स्टेंटली फॉलो करते हैं जिसकी वजह से वो सफल हो पाते हैं या फिर कोई भी एग्ज़ाम क्रैक कर पाते हैं। तो ऐसे ही मैंने पाँच secrets आपसे शेयर किए हैं इस वीडियो में। इन पाँच secrets को यदि कोई भी फॉलो कर ले तो वो किसी भी तरह का इस दुनिया का एग्जामिनेशन हो उसको क्रैक करने में सफल हो पाएगा। तो बढ़ते हैं हम हमारे पहले सीक्रेट की तरफ। दोस्तों, ये बात सही है कि इस दुनिया का जो भी एग्जाम होता है वो स्टूडेंट्स की नॉलेज को टेस्ट करने के लिए होता है, पर साथ ही साथ ये बात भी ठीक है कि हर एग्जाम स्टूडेंट्स की नॉलेज के साथ साथ उनकी स्किल्स को भी टेस्ट करता है, और हर एक एग्जाम का अपना एक अलग पैटर्न होता है। यदि हम UGC NET examination की बात करें तो इस एग्जाम का भी अपना एक अलग पैटर्न है और एक अलग तरह का सिलेबस है। दोस्तों, UGC NET examination में environmental science सब्जेक्ट को लेकर पैटर्न और सिलेबस की एक वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर किया है। यदि आप environmental science सब्जेक्ट से UGC NET की तैयारी कर रहे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उसको विजिट करके इस एग्ज़ाम का पैटर्न और सिलेबस देख सकते हैं। साथ ही साथ इस चैनल की एक प्रीवियस वीडियो में भी मैंने आप लोगों से कुछ टिप्स शेयर किए थे जिसके थ्रू आप लोग UGC NET exam में ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, यदि आप चाहें तो उसको भी फॉलो कर सकते हैं। स्टूडेंट्स की नॉलेज को टेस्ट करने के लिए हर एक एग्जामिनेशन का एक अपना अलग तरह का पैटर्न होता है और एक अपना अलग तरह का सिलेबस होता है। पैटर्न में जैसा कि हमने देखा है कि एग्जामिनेशंस कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं, कुछ सब्जेक्टिव टाइप होते हैं। कुछ एग्जामिनेशंस में ओनली सिंगल पेपर होता है, कुछ एग्जामिनेशंस में मल्टीपल पेपर्स होते हैं, कुछ एग्जामिनेशंस में जो सिलेबस होता है उसको दो पेपर्स में डिवाइड कर दिया जाता है, या फिर कुछ एग्जामिनेशंस में ओनली एक ही पेपर में पूरा सिलेबस कवर कर लिया जाता है। तो ये जितने भी एग्जाम होते हैं उन एग्जाम की रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो भी बॉडी exam कंडक्ट करवाती है वो अलग-अलग पैटर्न या फिर सिलेबस डिसाइड करती है। तो यदि कोई भी एग्जामिनेशन ऐसा है जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको सबसे पहला जो सीक्रेट ध्यान रखना है वो रखना है कि उस exam का जो पैटर्न है उसको ध्यान रखना है, प्लस उस exam का जो स्पेसिफिक सिलेबस है उसको ध्यान रखना है। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि आपको पैटर्न और सिलेबस को स्पेसिफिकली क्यों दिमाग में रखना है। वो इसलिए क्योंकि आप जब भी exam की तैयारी करेंगे, जैसे कोई टॉपिक है तो उसको आप रीड कर रहे हैं, तो आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि उस टॉपिक से किस तरीके के सवाल बन सकते हैं। इसमें यदि हम UGC NET exam की बात करें तो UGC NET examination में जितने भी पेपर्स हैं उनका पैटर्न ऑब्जेक्टिव टाइप होता है। तो जो ऑब्जेक्टिव टाइप सवाल है उनमें जो सवाल पूछे जा सकते हैं वो है one word answer type questions, numericals, multiple choice questions या फिर कोई फैक्ट्स, बेसिक थ्योरी या फिर बेसिक्स के ऊपर कोई भी तरह का सवाल पूछा जा सकता है। इसके साथ ही साथ आपको सिलेबस को भी हमेशा दिमाग में रखकर चलना है, क्योंकि कोई भी जो सब्जेक्ट होता है उसका एरिया काफ़ी ज़्यादा वाइड होता है, पर हर एक exam में स्पेसिफिकली कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स को ही सिलेबस में इंक्लूड किया जाता है। वो इसलिए क्योंकि उस exam की डिमांड होती है कि उन्हीं टॉपिक्स में से क्वेश्चंस पूछे जाएं। तो आपको at the same time pattern भी ध्यान रखना है exam का, प्लस सिलेबस भी ध्यान रखना है। इसकी वजह से आपको जब भी स्टडी करेंगे तो आपका माइंड अलर्ट रहेगा और माइंड अलर्ट रहने की वजह से आप ये विजुअलाइज कर पाएंगे कि किस तरह के सवाल इसमें से पूछे जा सकते हैं और कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और कौन से टॉपिक्स जो हैं उनको हम लोग छोड़ सकते हैं। इसके बाद सीक्रेट नंबर दो है दोस्तों, knowledge versus cracking the exam. दोस्तों हम ये जानते हैं कि नॉलेज होना और exam को क्रैक करना दो अलग-अलग बातें हैं। कई बार हम लोग ये देखते हैं कि किसी को बहुत ज़्यादा इन डेप्थ नॉलेज होती है सब्जेक्ट की या फिर किसी exam के सिलेबस को लेकर, पर फिर भी वो exam को क्रैक नहीं कर पाता। दोस्तों यहाँ पर हमको ये समझना होगा कि नॉलेज गेन करना एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है जो कि लाइफ में कभी नहीं रुकता। किसी भी टॉपिक को लेकर हम लोग ये नहीं कह सकते कि ये मेरा हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर हो गया है या फिर मुझे इस टॉपिक की हंड्रेड परसेंट इन डेप्थ नॉलेज है। इसलिए हमको नॉलेज गेन करने से ज़्यादा फोकस करना है कि exam को कैसे क्रैक करना है। अक्सर ऐसा होता है कि यदि हम फिफ्टी परसेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को भी कवर कर लें तो सेवेंटी टू एटी परसेंट कोई भी पेपर आए उसको हम क्रैक करने में सफल हो पाते हैं। ऐसा उन लोगों के साथ होता है जो कि स्मार्ट स्टडी करना जानते हैं। तो हमें हमेशा स्मार्ट स्टडी करनी है। ऐसे टॉपिक्स जिनसे कि प्रीवियस ईयर्स में काफ़ी ज़्यादा सवाल पूछे गए हो या फिर उनसे काफ़ी ज़्यादा सवाल पूछे जाने की संभावना हो, हमको ऐसे टॉपिक्स को ज़्यादा कवर करना है, ज़्यादा टाइम देना है। साथ ही साथ हमको हमेशा क्वालिटी पर फोकस करना है। अ, दोस्तों ये ज़्यादा मैटर नहीं करता कि हम लोग दस से बारह घंटे रोज़ स्टडी करें, बट ये मैटर करता है कि जितनी देर भी हम स्टडी करें वो एक क्वालिटी स्टडी हो, जिस ड्यूरेशन में हम फुल कंसंट्रेशन के साथ स्टडी के ऊपर फोकस कर पाएँ। इसलिए हमको हमेशा क्वालिटी स्टडी के ऊपर फोकस करना है, ना कि क्वांटिटेटिव स्टडी के ऊपर। साथ ही साथ हमको ये फैक्ट भी ध्यान रखना है कि कोई भी जो exam होता है वो आपकी नॉलेज को तो टेस्ट करता ही है, प्लस वो आपकी स्किल्स, एनालिटिकल एबिलिटी टाइम मैनेजमेंट और कुछ हद तक अप्रोच को भी टेस्ट करता है। हमको हमेशा उन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करना है जिससे कि हम लोग exam crack कर पाए। तो इसमें हमको ये ध्यान रखना है कि जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है हम उनको ध्यान में रखकर चलेंगे, उनको ज़्यादा टाइम देंगे ताकि फिफ्टी परसेंट टॉपिक से ही हम लोग सेवेंटी टू एटी परसेंट जो सिलेबस है या कोर्स है उसको कवर कर पाए। दोस्तों, जो तीसरा सीक्रेट है वो है practice makes a man perfect. ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है जिसको काफ़ी लोग फॉलो नहीं करते हैं। दोस्तों, हम में से कुछ लोग हैं जो अपनी स्टडीज़ के ऊपर तो फोकस करते हैं बट प्रैक्टिस बिल्कुल भी नहीं करते हैं। तो हमको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है और हमको रेगुलरली प्रैक्टिस करते रहना है। प्रैक्टिस के लिए आप लोग प्रीवियस ईयर्स के जितने भी क्वेश्चन पेपर्स हैं वो फॉलो कर सकते हैं। इसमें आपको एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है दोस्तों, जब भी आप ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं अकॉर्डिंग टू exam पैटर्न, तो आप exam जैसा माहौल ही उसमें बनाए। जैसे मान लीजिए कि आपने टेन सेट्स ऑफ क्वेश्चंस चूज किए हैं जो आप सॉल्व करने वाले हैं, तो आप उसमें टाइम सेट करके चलिए कि मुझे थर्टी मिनट्स के अंदर ये टेन क्वेश्चन सॉल्व करने हैं या फिर ट्वेंटी मिनट्स के अंदर ये टेन क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। इससे आपके दिमाग के ऊपर एक प्रेशर आएगा और आपका दिमाग जो है वो यूज टू हो जाएगा exam की कंडीशंस के लिए और प्रेशर झेलने के लिए। साथ ही साथ साथ ही साथ इसकी वजह से यदि आप टाइम सेट करते हैं तो इसकी वजह से आपका जो कंसंट्रेशन है वो भी उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के दौरान बढ़ जाएगा। प्रीवियस ईयर के जो पेपर्स है वो भी आप सॉल्व कर सकते हैं या फिर इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस है वो आप स्टडी करेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से और प्रीवियस ईयर के पेपर्स देखेंगे तो आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरीके के सवाल पूछे जा सकते हैं और कौन से टॉपिक्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स से भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो आपको हमेशा ध्यान रखना है और उनको याद रखना है। प्लस जो सैम्पल पेपर्स मार्केट में अवेलेबल है, आप चाहे तो कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं या फिर कोई भी सैम्पल पेपर्स की बुक। और साथ ही साथ दोस्तों इसके अंदर एक और इम्प्रूवमेंट होगा आपका कि जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे, घर में आप exam का माहौल बनाएंगे टाइम सेट करके, इससे आपके जो सिली मिस्टेक्स के होने के चांसेस है वो भी रिड्यूस हो जाएंगे। क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग प्रैक्टिस नहीं करते हैं और जब exam देने बैठते हैं तो exam के अंदर काफ़ी ज़्यादा सिली मिस्टेक्स हमारी सामने आती है, जो कि हमको जब मालूम होती है तो काफ़ी ज़्यादा देर हो चुकी होती है, क्योंकि हम ऑलरेडी exam दे चुके होते हैं। इसलिए दोस्तों जो सिली मिस्टेक्स है वही पार्ट है जिसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा लोग exam में मार्क्स लूज करते हैं। इसलिए आपको इसको अवॉइड करना है। इसको अवॉइड करने के लिए प्रैक्टिस करती रहनी है। Practice, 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 practice is the key. तो दोस्तों जो चौथा सीक्रेट है वो है ऑलवेज प्रिपेयर Handy Notes. ये जो सीक्रेट है वो सीक्रेट नंबर थ्री से ही लिंक्ड है। जो सीक्रेट नंबर थ्री मैंने अभी शेयर किया जिसमें आपको प्रैक्टिस करनी है, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स है या फिर सैम्पल पेपर्स है या फिर आप टेस्ट सीरीज अगर ज्वाइन करते हैं तो वो है। तो उस प्रैक्टिस में आपको हमेशा ही ध्यान रखना है कि जो भी गलतियां आप करते हैं, बीइंग वो कोई सिली मिस्टेक हो या फिर लैक ऑफ बेसिक नॉलेज हो, कोई थ्योरी हो जो आपको गलत ध्यान रह गई हो, कोई फैक्ट या फिगर हो जो कि आपको गलत ध्यान रह गया हो, तो उसको नोट डाउन करना है इन Handy Notes के अंदर।
साथ ही साथ जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स है उनको भी आपको इन Handy Notes के अंदर नोट करके चलना है। इससे फ़ायदा ये होगा कि आप जो भी प्रैक्टिस करते हैं उसमें जिस भी तरह की सिली मिस्टेक्स होती है या फिर या फिर ऐसे रीजंस जिनके कारण आपके सवाल गलत होते हैं, बीइंग आपकी कोई सिली मिस्टेक हुई है या फिर या फिर कोई बेसिक थ्योरी जो है उसको अंडरस्टैंड करने में आपको दिक्कत हुई है, या फिर कई बार ऐसा भी होता है कि हम लोग किसी कंसेप्ट को पढ़कर रिवाइज नहीं करते तो उसको भूल जाते हैं। तो इन चीज़ों को ओवरकम करने के लिए आपको ये Handy Notes काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। और इन Handy Notes को आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं बनाना है, इन Handy Notes को आपको शॉर्ट में रखना है। जैसे कि जैसे कि मैं environmental science के यदि कोई टॉपिक बताऊं जो आप इनमें चूज़ कर सकते हैं, वो है सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट की थ्योरी किसने दी थी, वो है डार्विन। इकोसिस्टम की टर्म किसने दी थी, एजी टेंसले। उसके अलावा अगला हो सकता है कि लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर कौन-कौन सी है, उसमें आप सिंपली नाम लिख सकते हैं troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere and exosphere. तो इस तरीके से आप Handy Notes बना सकते हैं। साथ ही साथ इसके अंदर आप उन चीज़ों को भी इंक्लूड कर सकते हैं जिन फैक्ट्स एंड फिगर्स को या फिर जिन बेसिक थ्योरीज को आपको रिमेंबर करने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रही है। इससे ये होगा कि आप Handy Notes को जब भी रिवाइज करेंगे तो काफ़ी कम समय के अंदर आप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को और इम्पॉर्टेंट जो फैक्ट्स एंड फिगर्स थ्योरी है उसको आप कवर कर लेंगे। और दोस्तों ये जो Handy Notes है वो आपको एक और तरह से हेल्प करेंगे, वो है एग्जामिनेशन डे के दिन। जब भी आप एग्जामिनेशन डे के दिन एग्जाम सेंटर पर पहुंचते हैं तो हमारी ये टेंडेंसी होती है कि हम लोग सब कुछ रिवाइज कर लें, बट आप सभी जानते हैं कि ऐसा तो पॉसिबल होता नहीं है। इसलिए जो Handy Notes है आपको उस दिन हेल्प करेंगे। आपको करना यह है कि जैसे ही आप एग्जाम सेंटर पर पहुंचे तो आप सबसे पहले तो कूल रहें, काम रहें, और उसके बाद में Handy Notes को लेकर आप स्टडी कर सकते हैं और इजीली आप एक घंटे के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स है या फिर इंपॉर्टेंट थ्योरीज है या फिर कोई ऐसे फैक्ट्स जिनमें काफ़ी ज़्यादा आप सिली मिस्टेक्स कर रहे थे तो उनको ओवरकम कर सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों जो Handy Notes है वो काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प करेंगे और इनके थ्रू ईजिली आप अपनी सिली मिस्टेक्स को भी अवॉइड कर सकते हैं और इजीली आप टेन टू फिफ्टीन परसेंट ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं एग्जामिनेशन में। तो दोस्तों जो फिफ्थ सीक्रेट है वो गीता का एक फेमस श्लोक है। ये श्लोक है, कर्म करो फल की चिंता मत करो। दोस्तों बहुत बार हमारे साथ ऐसा होता है कि हमारे जो आसपास के लोग होते हैं जो हमारे साथ ही तैयारी कर रहे होते हैं, भले वो हमारे दोस्त हो या फिर क्लासमेट हो, उनके कई बार कुछ बातें कहने से हमारा कॉन्फिडेंस लेवल एकदम डाउन हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल कई बार लोग ये कहते हैं कि मेरी तो फुल तैयारी है, इस बार तो मैं डेफिनेटली एग्जाम को क्रैक कर ही दूंगा। तो इन बातों को आपको अपने दिमाग के ऊपर हावी नहीं होने देना है। प्लस आपको कभी भी रिजल्ट को सोचकर स्टडी नहीं करनी है। आपको कभी भी ये नहीं सोचना है कि पिछली बार की जो कट ऑफ थी वो 58% या फिर 60% या फिर 65% थी तो मुझे इस बार उसको ओवरकम करना ही है, या फिर इस तरह के थॉट्स की क्या होगा कि यदि मैं एग्ज़ाम को क्रैक नहीं कर पाया तो।
तो आपको इन बातों से हमेशा ओवरकम करना है अपने दिमाग को और अपने माइंड में बिल्कुल भी ऐसी नेगेटिविटी नहीं लानी है। इससे ये होगा कि आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो हमेशा बूस्टअप रहेगा और आपका जो कंसंट्रेशन है उससे वो भी काफ़ी ज़्यादा हाई रहेगा। और दोस्तों, साथ ही साथ जब हम एग्ज़ाम सेंटर पे एग्ज़ाम देने बैठते हैं तो ये नेगेटिविटी जो होती है उसकी वजह से भी काफ़ी हमारे जो सवाल है वो गलत हो जाते हैं। तो हमको हमेशा ये ध्यान रखना है कि नेगेटिव चीज़ों को बिल्कुल भी दिमाग के अंदर नहीं आने देना है, सिर्फ पॉजिटिविटी दिमाग में रखनी है ताकि कॉन्फिडेंस लेवल हमारा बूस्टअप रहे, हाई रहे। हम लोग हमेशा पॉजिटिव सोचें और result oriented कभी भी थिंकिंग नहीं रखनी है, हमेशा अपना पार्ट करना है। यदि हमने एग्जाम के पैटर्न को भी अंडरस्टैंड किया है, सिलेबस भी हमको पता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी हमको पता है, हमने हमेशा स्मार्ट स्टडी की है, हमेशा क्वालिटी के ऊपर फोकस किया है, एग्ज़ाम को कैसे क्रैक करना है उस पार्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस किया है। साथ ही साथ हमने प्रैक्टिस भी की है, प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं उनका पैटर्न भी देखा है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं उसके थ्रू हमने वो भी जाना है, सैम्पल पेपर्स भी सॉल्व किए हैं, कुछ टेस्ट सीरीज़ भी ज्वाइन करी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मार्क किए हैं, जो हमने प्रैक्टिस करी उसमें जो भी हमसे गलतियां हुई उनको Handy Notes के अंदर भी हमने नोट किया है। साथ ही साथ Handy Notes में हमने उन इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स को भी नोट किया है जो कि हम लोग एग्जामिनेशन डे में यदि पढ़ें या फिर उनको रिवाइज करें तो वो हमारे लिए बेनिफिशियल हो सकता है और हम result oriented नहीं सोचते हैं। तो दुनिया का ऐसा कोई भी एग्ज़ाम नहीं है जिसको कि हम क्रैक नहीं कर सकते। तो दोस्तों, ये थे 5 secrets जिनको आप फॉलो करके दुनिया का कोई भी एग्ज़ाम हो उसको क्रैक कर सकते हैं। साथ ही साथ ये जो 5 सीक्रेट है ये आपको हेल्प करेंगे एग्जामिनेशन में जो सिली मिस्टेक्स है उनको ओवरकम करने के लिए, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बूस्टअप करने के लिए, आपका कंसंट्रेशन हाई करने के लिए, प्लस आपके माइंड को हमेशा पॉजिटिव रखने के लिए। तो दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके आपके व्यूज़ या फिर सजेशंस हम तक ज़रूर पहुंचाएं। साथ ही साथ यदि आपको हमारी आज की ये वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके हमको बताएं और सब्सक्राइब करें ECO Academy channel. Thank you.